हेलो नमस्ते, आप सबका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज सीखने वाले हैं Accounting Equation कैसे बनाएंगे। Accounting equation का सबसे आसान तरीका सिखाने वाला हूँ, वो भी बनाने का। तो अगर वीडियो अंत तक देखिएगा तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा Accounting Equation का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे बनाएंगे। तो आपको एक बात बता दूं, हमारे चैनल पे एक ही वीडियो में सारा कंसेप्ट क्लियर सिखा जाता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, क्योंकि हमारे जैसा वीडियो कोई आपको यूट्यूब पे नहीं सिखाता है। तो चलिए सीख लेते हैं Accounting Equation. तो यहाँ पे देख सकते हैं flowing transaction are given, A number में दिया हुआ है started business with cash R S two lakh, purchase good for cash R S fifty thousand and on credit R S forty thousand, paid salary R S twenty thousand, good costing R S thirty thousand was sold for R S forty thousand. हमको बनाना है यहाँ पे Accounting Equation. ये जो क्वेश्चन है इसका हमको Accounting Equation बनाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, Accounting Equation का फॉर्मेट बनाएंगे। तो फॉर्मेट बनाने से पहले आपको कुछ बातें बता दूं। यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन दिया हुआ है, तो एक इंसान ने क्या किया हुआ है, बिजनेस स्टार्ट किया हुआ है, वो भी कितना रुपए में, दो लाख रुपए में। उसके बाद कुछ सामान किना हुआ है कैश लेकर फिफ्टी थाउजेंड में, एंड कुछ लिया हुआ है उधार, आपको क्रेडिट में लिया हुआ है फोर्टी थाउजेंड। क्रेडिट का मतलब होता है उधार, उधार लिया हुआ है जिसका पैसा अभी तीरा नहीं है, बाकी है तीरना, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे परचेज गुड्स फॉर कैश आपको यहाँ पे देख सकते हैं fifty thousand and on credit forty thousand. तो टोटल गुड्स जो किना हुआ है, टोटल गुड्स कितना में किना हुआ है, नब्बे थाउजेंड का किना हुआ है, नब्बे हज़ार का किना हुआ है। नाइन्टी थाउजेंड में पे पचास हज़ार किया, फोर्टी थाउजेंड उसको पे करना बाकी है। Paid salary R S twenty thousand, यहाँ पे जो ट्वेंटी थाउजेंड दिख रहा है ये बाकी है, पे करना बाकी है। Goods costing R S thirty thousand was sold for R S forty thousand. यहाँ पे जो गुड कॉस्टिंग दिया हुआ है उसका प्राइस था थर्टी थाउजेंड, पर उसको बेच दिया गया है चालीस हज़ार में, फोर्टी थाउजेंड में। तो चलिए इसका Accounting Equation का यहाँ पे दिया हुआ है रिक्वायर्ड Accounting Equation. तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक फॉर्मेट बना लेंगे। तो चलिए इसका फॉर्मेट बना लेते हैं। तो आपके स्क्रीन पे जो शो रहा है वो है आपका Accounting Equation का फॉर्मेट। ये फॉर्मेट आप लोग को बनाना होता है कॉपी में। तो आप लोग यहाँ पे लिख लेना एक ट्रांजेक्शन, यहाँ पे एक Assets लिख लेना, इज इक्वल टू देकर Capital प्लस Liabilities कर लेना। इस प्रकार का आप लोग फॉर्मेट बना लेना पहले। तो यहाँ पे ट्रांजेक्शन लिखना होता है, Assets लिखना होता है, is equal to Capital plus Liabilities. तो हम लोग पहले समझ लेते हैं ये Assets का मतलब क्या होता है। Assets का मतलब होता है संपत्ति, या किसी ने नगद पैसा दिया वो हो गया, या हम लोग कुछ सामान किन रहे हैं, प्लांट एंड मशीनरी किन रहे हैं, वो हम लोग Assets में लिखते हैं। फर्नीचर भी किनेंगे तो Assets में लिखेंगे। हमारा जितना संपत्ति है वो हम लोग Assets में लिखेंगे। Capital का मतलब है आप लोग कुछ बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो जो हम पैसे लगाएंगे बिजनेस में वो हो गया हमारा Capital. या हम लोग फर्नीचर किने और उस फर्नीचर किन के हम लोग को बेचना जो है, ठीक है, तो हम लोग Capital, जैसे कि फर्नीचर का पसल खोल रहे हैं, पसल का मतलब आपका दुकान हो गया, तो फर्नीचर का दुकान खोलेंगे तो वो हम लोग Capital जो इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्टमेंट का मतलब हो गया आपको Capital प्लस Liabilities। Liabilities का मतलब क्या होता है, आप किसी से किसी को पैसा कुछ किन रहे हो और उसका पैसा दिया नहीं है, पैसा देना बाकी है, तो वो हम लोग समझेंगे Liabilities, अर्थात उसको देना बाकी है। जो पैसे देना बाकी हो जाता है, हम लोग जो पैसे नहीं दे पाते हैं तो बाद में देते हैं, वो हम लोग Liabilities में लिखते हैं। इसका मतलब है, Liabilities का मतलब सिर्फ सिंपली आप लैंग्वेज में समझेंगे तो हम लोग को देना बाकी है, पैसे हम लोग को देना बाकी है, ठीक है, ये होता है Liabilities। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन हमारा जो था यहाँ पे क्या था, started business with cash R S two lakh. हम लोग को बिजनेस, हम लोग बिजनेस स्टार्ट किए हुए कितने में, 2 लाख में। तो हम लोग कैसे लिखेंगे ट्रांजैक्शन में, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं स्टार्टेड, स्टार्टेड बिजनेस का हो गया स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, ये हमारा ए नंबर का है, मैं यहाँ पे ए लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग को लैंग्वेज किस तरह से लिखना है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, तो मैंने यही लिख दिया यहाँ पे, ठीक है, स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, ये हमारा कैश हो गया। तो हम लोग को Assets जो था, संपत्ति जो था, हम लोग बिजनेस कितने में खोले थे, 2 लाख में, तो ये हमारा संपत्ति है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 2 लाख, यूनिट 10 100 1000 10,000 लाख, 2 लाख इज इक्वल टू, ये तो 2 लाख हम लोग क्या किया, हम लोग बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो ये तो हमारा Capital भी है ना, हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं ये 2 लाख, तो ये Capital में भी चला जाएगा, ठीक है। यूनिट 10 100 1000 10,000 लाख, 2 लाख हमारा किस में चला गया, इन्वेस्टमेंट भी चला गया। अब Liabilities का बात प्लस, प्लस ये है, इज इक्वल टू दिया प्लस, Liabilities का मतलब क्या है, फर्स्ट में आपको देखना पड़ता है, यहाँ पे चेक करेंगे कुछ तीरना बाकी तो नहीं है हम लोग को। हम लोग क्या किए, बिजनेस स्टार्ट किए हुए 2 लाख में, ए नंबर का क्वेश्चन में हम लोग को कुछ भी पैसे यहाँ पे तीरना नहीं है, यहाँ पे कुछ बातें नहीं बताया गया है, इसका मतलब Liabilities हमारा कितना है, 0 है, ठीक है। इतना हम लोग कर लेंगे। इतना करने के बाद हम लोग को एक लाइन तानना पड़ता है इस तरह से, ठीक है। आप लोग भी एग्जाम में लाइन तान लीजिएगा। लाइन तानने के बाद यहाँ पे लिखूंगा मैं, यहाँ पे 2 लाख है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 2 लाख, ठीक है, इज इक्वल टू यहाँ पे 2 लाख है वो भी 2 लाख लिख दूंगा, प्लस 0 जो है यहाँ पे मैं 0 लिख दूंगा, तो ये हमारा बिगिनिंग इक्वेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख दूंगा मैं बिगिनिंग इक्वेशन, ये हमारा ए नंबर का हो चुका है कंप्लीट, ठीक है, बिगिनिंग इक्वेशन हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करना है, बी नंबर में हम लोग देखेंगे। चलिए बी का क्वेश्चन देख लेते हैं। इतना करने के बाद बी में क्या गया बोला हुआ है, purchase goods for cash R S fifty thousand and on credit R S forty thousand. Purchase good मतलब कोई सामान किना हुआ है पैसे देकर, पचास हज़ार रुपये देकर किना हुआ है एंड वो, वो तीरना बाकी जो पैसा है चालीस हज़ार का पैसे नहीं दिया हुआ है, क्रेडिट पे है, उधार लिया हुआ है, ठीक है। आपको ये समझना है वो गुड्स किना, सामान किना कितने में, एक पचास हज़ार में किना एंड चालीस हज़ार का किना, टोटल कितना कितने का किना हुआ है वो नब्बे हज़ार का किना हुआ है, नाइन्टी थाउजेंड का किना हुआ है, जिसमें पचास हज़ार उसने कैश दिया, चालीस हज़ार उसके पास पैसे नहीं होगा तो वो तिरना बाकी कर दिया, वो नहीं दिया, ठीक है, उधार पे ही रह गया वो, ठीक है। तो आप लोग को ये समझ लेना है, पचास हज़ार वो पैसे दे चुका है, नब्बे हज़ार का नाइन्टी थाउजेंड का सामान किना जिसमें कैश दिया हुआ है फिफ्टी थाउजेंड एंड उसको बाकी है देना फोर्टी थाउजेंड। तो उसको कैसे लिखेंगे, तो चलिए यहाँ पे जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज तो हम लोग उसी तरह से लिखेंगे जो यहाँ पे वो दिया हुआ है, तो वो लिखेंगे purchase goods for cash and on credit, ये लिख लेता हूँ। बी नंबर में क्या लिखूंगा, purchase, purchase goods for cash, for cash and on credit. ये जो क्वेश्चन में होता है लैंग्वेज, मैं वही लिख रहा हूँ, आप लोग दिक्कत नहीं लीजिएगा। तो यहाँ पे कितने में किन, टोटल कितने का आया था, यहाँ पे परचेज गुड्स हमारा Assets जो था टोटल के कितना किना था, fifty thousand, forty thousand, total ninety thousand का किना हुआ है। तो प्लस नाइन्टी थाउजेंड में कर लेता हूँ, यहाँ पे प्लस क्यू होगा वो भी बताऊंगा, ठीक है। नाइन्टी थाउजेंड का किना हुआ है। अब नाइन्टी थाउजेंड में यहाँ पे जो मैं प्लस नाइन्टी थाउजेंड लिखा हूँ, तो यहाँ पे क्यों लिखा हूँ, तो Assets का मतलब है संपत्ति। तो हम लोग पचास हज़ार का भी किने प्लस फोर्टी थाउजेंड का भी किने, हम लोग सामान कितने किन रहे हैं नाइन्टी थाउजेंड का ना, तो कुल संपत्ति हमारा नाइन्टी थाउजेंड हुआ ना, तो वही मैंने नाइन्टी थाउजेंड लिख दिया। उसके बाद जो यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड है, फिफ्टी थाउजेंड तो हमने कैश तीर चुके हैं, नब्बे थाउजेंड के नाइन्टी थाउजेंड का जो सामान किने थे उसमें फिफ्टी थाउजेंड क्या है, मैंने उसको कैश पे कर चुका हूँ। तो यहाँ पे मैं माइनस फिफ्टी थाउजेंड लिख दूंगा इज इक्वल टू, ठीक है। Capital में क्या करेंगे, Capital में हम लोग का इन्वेस्टमेंट है, कुछ किने हुए हैं ना, कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं परचेज गुड्स किए हुए हैं कि हम लोग सामान किने हैं, ये इन्वेस्टमेंट नहीं है, सिर्फ सामान किने हैं, ठीक है, ये Capital में नहीं जाएगा। And on credit R S forty thousand, ये हम लोग को तीरना बाकी था, मैंने अगाड़ी मतलब आगे ही बोला था Liabilities में क्या होता है, Liabilities में क्या होता है, ये हो गया Capital जीरो प्लस Liabilities में हमारा तीरना बाकी, इसका मतलब हम लोग अभी पैसे नहीं दिए हुए हैं, उसका बाकी है, उधार लिए थे, उसका तीरना बाकी था, हम लोग पैसे देना बाकी था, तो वो चला जाएगा, वो फोर्टी थाउजेंड जो है वो चला जाएगा Liabilities में, तो वो मैं लिख देता हूँ फोर्टी थाउजेंड। आई होप आप लोग समझ रहे हैं। अगर अच्छा लग रहा हो वीडियो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब फिर से एक लाइन हम लोग यहाँ पे तान देंगे, ठीक है।
लाइन तानने के बाद यहाँ पे दो लाख था, two lakh plus ninety thousand, two lakh ninety thousand हो गया, माइनस फिफ्टी थाउजेंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू लाख फोर्टी थाउजेंड हो जाएगा। उसके बाद इज इक्वल टू यहाँ पे कितना है, दो लाख है, टू लाख प्लस जीरो करेंगे तो कितना हो जाएगा, two lakh, unit ten hundred thousand ten thousand lakh, two lakh हो गया। उसी तरह से zero plus zero plus forty thousand करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी थाउजेंड हो जाएगा। इस तरह से कर लेंगे। यहाँ पे बिगनिंग इक्वेशन था तो ये हो गया हमारा न्यू इक्वेशन। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ न्यू इक्वेशन, बी का भी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अब चलेंगे सी की तरफ, तो यहाँ पे इतना कर चुके हैं। अब चलेंगे सी की तरफ, तो सी के देख लेता हूँ सी में क्या है। तो क्वेश्चन में क्या है, paid salary R S twenty thousand, salary pay किया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ से हमारे संपत्ति में से ये बीस हज़ार जा रहा है, हमारे जो पैसा, हमारा संपत्ति जो है उसमें से हमको पे करना पड़ेगा ट्वेंटी थाउजेंड, तो उसको मैं दे रहा हूँ। ये मैं लेबरर को दूंगा, वेज हो गया ना, सैलरी का मतलब एम्प्लॉय को आप लोग पैसे देंगे, हमारे संपत्ति से जा रहा है ये बीस हज़ार, तो प्लस होगा कि माइनस, संपत्ति जाएगा तो माइनस हो जाएगा ना। यहाँ पे भी माइनस फिफ्टी थाउजेंड किए हुए थे क्योंकि हमारा संपत्ति पचास हज़ार हैंड कैश पे किए थे ना। उसी तरह से पेड सैलरी, यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, paid salary. So paid salary हमारा कितना हो गया, यहाँ से हम लोग माइनस ट्वेंटी थाउजेंड कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा बीस हज़ार Assets में से जा रहा है, संपत्ति में से जा रहा है। अब यहाँ पे आपको एक बात समझना है, बीस हज़ार जा रहा है इसका मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये बीस हज़ार हमारा जाएगा तो यहाँ पे Capital वही हो जाएगा, बीस हज़ार ही होगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस ट्वेंटी थाउजेंड Capital भी हो जाएगा। क्यों हो जाएगा आपको समझा दूँ, क्योंकि मैंने एम्प्लॉय को पैसे दे रहा हूँ तो हमारे जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है, Capital का मतलब इन्वेस्टमेंट हो रहा है, उसमें बीस हज़ार हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो Assets है वही माइनस ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे भी Capital में भी लिखा जाएगा, ये इन्वेस्टमेंट हो रहा है हमारा काम में, ठीक है। प्लस अब यहाँ पे हम लोग को क्या हो गया, Liabilities, पेड सैलरी में कुछ तीरना बाकी है नहीं है, पेड सैलरी हम लोग कर चुके हैं, तो Liabilities क्या हो गया, जीरो, क्योंकि हम लोग को कुछ तीरना बाकी है ही नहीं, बस इतना हो गया। चलिए फिर से अब लोग क्या करेंगे, इसको एक लाइन से इस तरह से कर देंगे। अब इसका हिसाब कर लेते हैं, two lakh forty thousand minus twenty thousand तो कितना हो जाएगा, दो लाख बीस हज़ार, ठीक है, इज इक्वल टू दो लाख में से बीस हज़ार जाएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे one lakh eighty thousand plus forty thousand plus zero करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी थाउजेंड ही हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा इस तरह से कर लेंगे। अब चलेंगे लास्ट का क्वेश्चन की तरफ, लास्ट क्वेश्चन कर लेंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। Goods costing R S thirty thousand was sold for R S forty thousand. जो गुड्स किने थे यहाँ पे उसका प्राइस था तीस हज़ार, हम लोग बेचे कितने, चालीस हज़ार में, तो यहाँ पे प्रॉफिट हुआ कि लॉस, प्रॉफिट हुआ, बस वही लिखना है, ठीक है। चलिए लिख देता हूँ, लैंग्वेज वही हो गया हमारा डी नंबर में।
Goods was sold for profit और लॉस, प्रॉफिट हुआ है तो यहाँ पे लिख दूंगा प्रॉफिट, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं goods, goods was sold for profit में है, तो वही मैंने लैंग्वेज यहाँ पे लिख दिया, आप लोग भी लिख लेना। तो यहाँ पे कितना है, यहाँ पे, यहाँ पे कॉस्टिंग कितना था, यहाँ पे हम लोग को तीस हज़ार में किन रहे थे, बेच रहे थे चालीस हज़ार में, तो हम लोग का यहाँ से तीस हज़ार हमारा गया था संपत्ति में से और चालीस हज़ार आया था, तो वही कर दूंगा मैं, माइनस थर्टी थाउजेंड यहाँ पे कर दूंगा, तीस हज़ार हमारा गया, उसके बाद चालीस हज़ार हमारा रिटर्न आया, ठीक है। ये हो गया ना, तीस हज़ार गया, चालीस हज़ार रिटर्न आया, इज इक्वल टू, यहाँ पे लिख दूंगा इज इक्वल टू। अब दोनों में से अब Capital में हमारा जो इन्वेस्ट हुआ था, एग्जैक्टली Capital का मतलब हिसाब किताब कर लेना है। अब माइनस थर्टी थाउजेंड, चालीस हज़ार, तीस हज़ार हम लोग क्या किए थे, किने थे कोई सामान, चालीस हज़ार में बेचे थे, तो हमारा Capital में कितना आ रहा है, दस हज़ार ना, दस हज़ार हमारा प्रॉफिट आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ दस हज़ार, ठीक है। Capital में वो चला जाएगा, हमेशा याद रखना है आपको, लॉस और प्रॉफिट में आएगा तो वो Capital में चला जाएगा, कितना लॉस हुआ कितना प्रॉफिट हुआ वो आप लोग यहाँ पे Capital में जाने देना। प्लस आपका यहाँ पे Liabilities है, आप पे Liabilities कुछ था, कितना बाकी था, उधार था नहीं था, तो वो जीरो हो गया। अब ये हो गया हमारा, हिसाब कर लेते हैं इसका। दो लाख बीस हज़ार में से माइनस तीस हज़ार गया तो कितना हो गया एक लाख नब्बे हज़ार, प्लस चालीस हज़ार करेंगे तो हमारा हो जाएगा दो लाख, यहाँ से दो लाख तीस हज़ार हो जाएगा, two lakh thirty thousand is equal to एक लाख अस्सी हज़ार प्लस दस हज़ार करूँगा तो एक लाख नब्बे हज़ार हो जाएगा, one lakh ninety thousand plus forty thousand plus zero करूँगा तो फोर्टी थाउजेंड हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो टू लाख थर्टी हो जाएगा, टू लाख थर्टी के ये दोनों इक्वल आ गया, इक्वल आ गया तो हमारा Accounting Equation एकदम राइट है, ये हमारा हो जाएगा फाइनल इक्वेशन। ये हमारा क्या आ गया, फाइनल इक्वेशन। इतना कर लेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और भी वीडियो के लिए कमेंट करना। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए जा रहा हूँ। हाँ ज़रूर शेयर करना, ये जो क्वेश्चन था आप लोग समझ गए होंगे आसानी से, तो शेयर ज़रूर करना। Bye bye.